नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं अपना बेहद खास कार्यक्रम ज्योतिष ज़रा हट के, आपके साथ मैं हूं आपका astrofriend santosh santoshi। आज उन राशियों के बारे में चर्चा करेंगे जो बिना सोचे समझे कुछ भी कर जाती हैं, जिनको कुछ करने से पहले सोचने की जरूरत नहीं पड़ती, अर्थात दबंग राशियां, बोल्ड राशियां, बिना सोचे बिना विचार किए कदम बढ़ा दिया, बिना सोच कर चलने वाली राशियां। एक आदमी होता है, एक राशि होती है। देखिए, इंसान का स्वभाव, विचार हमारे ग्रह और नक्षत्र के आधार पर बनता है, प्राप्त होता है। इसीलिए हर कोई एक जैसा नहीं होता। हाँ, कुछ कॉमन नेचर होते हैं, उसमें भी देश काल परिस्थिति अंतर डालता है। आज उन राशियों का जिक्र करेंगे जो बिना विचार किए, जो बिना सोचे कदम बढ़ाती हैं। आज उनके विषय में विस्तार से हम चर्चा करेंगे। यह जैसे हर एक गुण सद और बद दोनों होता है, शुभ और अशुभ दोनों होता है, वैसे ही बिना विचार किए बिना सोचे कदम बढ़ाना कई बार अच्छा भी हो जाता है भाग्य के अनुसार, और कई बार बुरा भी फल दे देता है। तो सबसे पहली राशि जो बिना सोच विचार किए चल देती है वो है कौन सी? सिंह राशि। सिंह राशि के लोग बहुत ज्यादा सोचते नहीं हैं, कदम बढ़ा देते हैं, क्योंकि इन्हें सदैव इस बात का गुमान रहता है कि ये सर्वथा सत्य है। ये पहले नंबर पे आती है, सबसे पहली राशि है। दूसरे नंबर की राशि आती है वृश्चिक राशि। ये लोग भी बहुत ज्यादा सोच विचार नहीं करते और कदम बढ़ा देते हैं। इन्हें भी कुछ हद तक इसका भान होता है कि ये सबसे ज्यादा बेहतर और सत्य है। तीसरे नंबर की राशि जो बिना विचारे बिना सोच सम, सोचे समझे कदम बढ़ाती है वो राशि है धनु राशि। धनु राशि के लोग भी अग्नि तत्व से प्रभावित रहते हैं और इनके अंदर भी बहुत गुमान रहता है कि हम जो करेंगे वो सही ही साबित होगा, कोई इसमें गलती की गुंजाइश नहीं रहेगी और कदम बढ़ा देते हैं।
सिंह, वृश्चिक, धनु और चौथे नंबर की राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले भी बिना कुछ सोचे समझे कदम बढ़ाते हैं और बहुत पछताना पड़ता है। चौथे नंबर की राशि कुंभ राशि है, इनको भी कुछ सोचने की आवश्यकता नहीं है। पांचवें नंबर की राशि है मिथुन राशि, ये भी कदम बढ़ा देते हैं और बाद में पछताते हैं। अंतिम राशि मीन राशि छह नंबर पर, इनको भी कुछ करने से पहले सोचने की और किसी से सलाह लेने की, पूछने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन लास्ट में है ये, कई कई बार हो भी जाता, लेकिन मैक्सिमम जो हमने लिया है वो इसी तरह से इसी क्रम में है, क्रम भी हमने बताया है। तो अगर आपकी राशि इन राशियों में है तो थोड़ा सा अब से सोच समझ लीजिएगा, क्योंकि आने वाला वक्त हमेशा सकारात्मक हो ये गारंटी नहीं है, क्योंकि दशा, अंतर प्रत्यंतर, सूक्ष्म प्रत्यंतर, प्राण दशा आदि तक अगर हम देखेंगे तो परिवर्तन बहुत होता है। तो हमने बस आपको समझाया है, आगाह किया है। कम कहना अधिक समझना, आपको सोच समझ करके ही कदम बढ़ाना चाहिए। हम भी पछताए हैं बहुत बार, हमने बहुत सारे कदम ऐसे बढ़ाए हैं जिसमें हमने बाद में बहुत पछताना पड़ा, क्योंकि मेरी भी राशि वृश्चिक है तो मुझे पता है। अब कई बार मजबूरी होती है, कई बार भोग होता हमारा, हमारे हाथ में सब कुछ थोड़ी ना है। अच्छा, एक बार और बता दें कि सरस्वती औरा कवच अब भी आप प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि हमने संख्या बढ़ा दिया है, एक हज़ार आठ कवच है, तो फटाफट अपने बच्चे का नाम लिखाइए। इस कवच के बारे में विस्तार से अगर आपने अब तक नहीं जाना है तो आप देख लीजिए हमारा प्लेलिस्ट सरस्वती औरा महायज्ञ यूट्यूब चैनल पर, और वहाँ पर वीडियोस देख करके आप जान लीजिए कि ये क्या कवच है और इसे कैसे प्राप्त किया जा सकता है, यह फ़ायदा कैसे देगा। बहुत बहुत आभार आपका, thank you. अपना बहुत ख्याल रखिए। मुलाकात कर सकते हैं ग़ाज़ियाबाद के साथ साथ मुम्बई, पुणे, महाराष्ट्र के दो शहर हम आ रहे हैं, और इसी के साथ इंदौर भी आप हमसे मुलाकात कर सकते हैं। नमस्कार, श्री राधे।